ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा सबापती मौदे, it gives me a sense of immense pride to participate in the debate today on completion of 70 glorious years of this constitution day लोक्तंतर का उढ़दन हूँ, अधिकारों का संभोदन हूँ, मैं सविधान हूँ, मैं नयाय शक्ती का लोचन हूँ 26 नवंबर 1949 को भारत सविधान को अंगिकृत किया गया, अधी निमित किया गया, आत्म समर्पित किया गया और सोलत अनुछेनों के साथ में जोदपूर के प्रसिद विधी वेता लक्ष्मीवल सिंग्वी जी ने प्रस्ताफ दिया 1979 में के 26 नवंबर को विधी दिवस के रूप में मनाया जाना चाहिए और 2015 में बाबा साहब अंबेड करके 125 वी जनव कात मनाने के उपर इसको सवधान दिवस में मनाया जा रहा है बड़ी कठिन विश्म परस्थितियों में इस सवधान का निर्मान हुआ और आज 70 साल भी बाद भी ये किस तरीके से हमारे अधिकारों को प्रोटेक्ट और गैरंटी करता है 9 दिसंबर 1946 के अंदर ही सबसे पहली बार जब इसकी सवधान सभा की बैठक होनी थी तब ही अंग्रेजों ने कह दिया था केस नहीं होगी ये नहरू और पटेल की जिद थी कि 9 दिसंबर 1946 को ही सबा होगी और सबा हुई और बहुत सी अर्चने आई कि इसकी अध्यक्षता कौन करेगा नए राज्यों के गठन का आधार क्या होगा भौगॉलिक होगा भाशा के उपर होगा बहुत सारी दिकते थी आदिवासियों जन जातियों की अपनी संस्कृती है उसके बारे में उनके भविश्य के बारे में देशी रियास्तों अल्ब संख्यकों के बारे में राश्ट भाशा को लेकर था सब्धान समिती के एक सदस एक आरवी धुलवे करने तो ये तक क्या दिया था कि जो व्यक्ति हिंदी नहीं जानते वो सब्धान सभा के सदस से होने का उने अधिकार नहीं है उन परिस्थितियों में से एक खूबसूरत दस्तावेज निकल कर आया इस नॉट अस्टाटिक डॉक्युमेंट इस अन और गैनिक डॉक्युमेंट यह सदन और सरकार चलाने का दस्तावेज नहीं है लोक तंतर को सीचित करने में भी इसकी एक एहम भूमी का है सविधान के अंदर कॉंग्रेस का जो योगदान है उसे बात नहीं करेंगे तो यह चर्चा दूरी रह जाएगी 208 कॉंग्रेस के सदस्य थे और बहुत सी बातें इहां कही गई कि कॉंग्रेस में किसको टिकेट दिया और किसको नहीं दिया और क्या उनके कथन कहें गई ग्रैवल ऑस्टन के दो कथनों को दो ट्रेजरी बेंचरस के वरिषनेताउन ने उनके कथन को कहा कि वो एक सामाजिक दस्तावेंच है ग्रैवल ऑस्टन की एक किताब है Indian Constitution Cornerstone of the nation और उनमें वो कहते हैं सविधान सभा का मतलब कॉंग्रेस और कॉंग्रेस का मतलब भारत भारत सभी वर्गों का प्रतिनिद्टु कर रही थी तीस ऐसे सदस्य थे जो कॉंग्रेस के टिकेट पर कॉंग्रेस के नहीं होकर वहां पर आई थी अलादी कृष्णा स्वामी आयर हिदेनात कंजूर एंगोपाला स्वामी आयंगर डॉक्टर बी आर अमबेडकर के सथानम आर्ट एयां एमार जैंकर डॉक्टर सचिदानंद सिन्हा श्यामा प्रसाद मुखर जी हरिन कुमार मुखर जी और आप हैं के लोक तंतर में अपनी आस्था की दुहाई ही देते हैं छे वर्शों से विपक्ष के नेता का दर्जा नहीं दे रहें डॉक्टर अमबेडकर, I would like to take this opportunity to pay homage to this man who had wisdom and sensitive hearts in building this constitution today that guarantees us. आजकल कल कई नेता सविधान की चिंता जुबानी तौर पर तो करते हैं लेकिन जमीनी स्थर पर उनके विचारों को अधिक से अधिक खोकला बनाने की कोशिश करते हैं डॉक्टर अमबेडकर के consensus के concept को हाश्य पे धकेलने की बात करते हैं participatory form of democracy और वो जो सपने संजोई गए थे कहां हैं वो आज सब वो सपने कहां गए हम देख सकते हैं डॉक्टर अमबेडकर का एक कथन था कि भक्ती अगर इंसान भक्ती करे तो रूज अन्नत में चली जाए लेकिन सियासत में भक्ती डिक्टेटर्शिप की तरफ जाएगी ये परिदेख्श हमें तेखने को मिलता है political dictatorship is dangerous for democracy अमबेडकर कब कॉंग्रेस के टिकेट पे आए नहीं दिया इसके बारे में बहुत कुछ कहा गया उसका भी एक मैतिहास को लेक करना चाहूँगी बी इन राव जब इंग्लेंड गए आईवर जेनिंग्स जो की ग्याता माने जाते थे constitution के और उन्हें कहा कि भारत सविधान का निर्मान कर रहा है आप हमें मागदर्शन दीजिए तो जेनिंग्स ने आते हुए कहा कि पूरी दुनिया के सविधान के मास्टर तो आपके पास में भारत में बैठें और उन्होंशा कौन कि डॉक्टर भी आरं अमबेड कर उन्होंने भारत आकर बातफेसए बात डॉक्टर राजिंदर पिसाद कुटाएं और तुरंथ डॉक्टर राजेंदर पिसाजी ने उस वक्त के मुंबई के प्रधान मंत्री बीजी खेर को लेटर लिक कर कहा कि मुंबई से विधान सभा को रिक्त करवाया जाए एमार जेयर कर को स्थीवा दिलवाया और कॉंग्रिस के टिकेट पर डॉक्टर अम्बेट कर को विधान सभा से सदस्य बन कर आए और बाद में ड्राफ्टिंग कमिटी के अध्यक्ष बने वो सविधान के जनक और जन्नी दोनों के रूप में मैं उन्हें देखती हूँ लेकिन पंडित जवार नाल नहरू के योगदान को भी की भी आज लोकतांत्रिक मुल्य और सविधान में का अतुल्य भूमिका है और स्पेशली जिस नाइन शड्यूल की मैं बात करना चाहूँगी कहने को बार जहां से अध्यक्षता से लेकर जो भी परिस्थितियों के अंदर आए नहरू का विजिन था विजिन अफ डिमॉक्रसी विजिन अफ इंडिया विज नहरू 13 दिसंबर 1946 कोनों ने उद्देश्य का पस्ताव रखा आगे चलकर यही उद्देश्य भारत की सिदान के पर प्रस्तावना के आधार बने 22 जुलाई 1947 को राष्ट धज के रूप में तरंगे को स्विकार गया गया और एक एक शब्द उनके भाषन का यह बताता है कि राष्टर के प्रती हमारी क्या भावना थी 14 अगस 1947 को आजादी से पूर्व की संध्या पर जो उनका भाषन था टाइरस विज देस्टिनी वो बताता है कि हमारे भारत के अंदर हमारी क्या भावना थी डॉक्टर राजिंदर प्रसाद सिदार पटेल डॉक्टर अंबेड कर सब साथ मिलकर उन्होंने समाधान किया किया सकता था उस वक्त के कुछ विपक्षी डल विपक्षी सोच के लोगों ने कहा कि यांतरिम संसद है इसके अंदर संचो नहीं किया जा सकता आप इंतिशार करिया आम चुनाफ का ढैट्स रेट्स पंडिजबाहननाल ने कहा, भारत की जन्ता ने बहुत इंतार कर लिया, आँ इंतार नहीं कर सकती। यह आज दिल्टे फर्स्ट लिए अ जिर्स्ट है रिकात्रप्रिय। I would also like to remember इंद्रा गांधी जी जिनका डिमोक्रिसी में अपनी एक आस्था थी, चौदा बैंकों के रश्ट ये करन को उनोंने किया, वो रुस्तम वर्सेज भारत सांग के अंदर चैलेंज हुआ और बाद में पचीसवे संशोधन और के साथ में उनको प्राथमिक्ता मिली, उन कि आस्ता थी के राजा और रंक में कोई फर्क नहीं होना चाहिए, सब को समान द्रश्टी से समानता का अफसर मिलना चाहिए, चर्चिल ने कहा था कि भारत के लोगतंतर दो दशक में समाप्त हो जाएगा, भारत के टुकड़े हो जाएंगे, लेकिन आज भी उन सब से बना चाहिए, 36 संशोधन के साथ सिक्किम को विशेश प्रावधान दिये, और 42 संशोधन के साथ में जो आज प्रधान मंत्री, मैंने देखी थी उनकी भाशन, उप राष्ट्रपती, राष्ट्रपती, और उचितम न्यायले के मुख्य न्यायदीश, सब आज कल जो में फोकस कर रहे हैं, वो कर्तव्यों पे कर रहे हैं, जो 42 संशोधन के द्वारा अनुचे 51 से लेकर आए गए थे, क्यों आज हम इस डगर पर आ गए हैं, क्या अधिकारों कर्तव्य के अंदर संतुलन की चर्चा आज एक मुख्य चीज बन गई है, हम किस तरफ विचलित हो रहे हैं, क् रहने को एतिहासिक संशोधन जो नोंने किये जिसके साथ अनुचे 39 ए जहां सरकार समाज के कमजोर वर्क के लिए निशल्क न्याय और विधी सायता की व्यवस्था करेगी, 43 ए जहां राज्य उद्योगों के प्रधन मिकों की भागिदारी को सुनिश्चित करेगा, 48 ए जह सामप्रदाए धर्ग वर्गों को मिलाकर विविद्च और आकांशाओं को भारत का सवधान पूरा करता है, कॉंसेप्ट ऑफ युनिवरसल वैसक मत ताधिकार का प्रावधान भी हमारे यहां पर किया गया, 1919 के अंदर अमेरिका के अंदर महिलाओं को वोट का धिकार दिया बाद में इस वोट के अधिकार की 21 को 18 कर दी और यूवा शक्ती के अंदर अपने विश्वास को बताते हुए जलकाया, आज हमें इस चर्चा को इस सदन से ग्राम पंचाय तक ले जाने की बात हो रही है, विशेशकर यूवाओं तक पहुचने की आवश्यक्ता है, जो फे हमें अवेरनेस प्रोग्रेम्स, स्पेशल डिवन प्रोग्रेम्स और कैंपेंज के तुरू यूथ पे पहुचने की जरूरत है, आइम अ मिलेनियल, जी हाँ, वही मिलेनियल, जिसे किसी ने कहा था, मुझे नहीं पदा, कि अर्च व्यवस्था में मंदी इसलिए आ गई है, कि मिलेनियल, कार और ओला को इस्तमाल करते हैं, I am the same मिलेनियल, और आकड़े बताते हैं, कि वो मिलेनियल जो सक्षिक्षित हैं, जिनके पास संसादन हैं, they have the lowest participation percentage in political democracy, क्यों, क्यों हमारा मो भंग हो रहा है, इसमें सोचने की आवश्यक्ता है, दल बदलु कानून लेकर है, आज केस परिपेक्ष के अंदर महाराश्टरा और जो हम देख रहे हैं, इस कानून को दुबारा संचोधित करने की आवश्यक्ता है, इवन उपराश्टर प्राश्टर प्रती वेंकेया नाईडू जी ने अपने किसी एक भाशन के statement में कहा है, the anti-defection law is not implemented in letter and spirit, वो भी व्यतित हैं, 5-6 साल के इसको देख कर, NRC की बात हो रही है, हमने असम समझोते से असम की समस्या का समाधान किया था, में एक और बात करना चाहूंगी महिलाओं की 33 प्रतिश आरक्षन की बात करना चाहूंगी और आप घंटी मत बचाईए का महिलाओं की सुरक्षा गारंट कर पैस माप्त करें, समय बड़ा दिया ना, आदर गंटा कर पैस, समय आदर गंटा बड़ा जाए जिसको साही धंग से रेखंग कितना ही किया गया, आज I will like to take this opportunity to remember those women who, जिनका एक कॉंट्रिबूशन रहा है, विजयलक्षमी पंडित, सुचिता कृपलाणी, सरोजनी राइडू, राजकुमारी अमरिता कौर, रेनुकर राए, एनी मॉसकोर्ने, पुर्निमा बेनर जी, मालती चौधरी, लीला राए, हंसा मेता, कमला चौधरी, दुर्गाबाई देशमुक, अमुस्वामिनाथन, दक्षाइनी वैलू युधन, बेगम एयाज रसूल, करपश समाप्त करें, नियाए पालिका की भी एक अहिम भूमिका रही है, केश्वानन भारती के अंदर उन्होंने बेसिक स्ट्रक्चर को नई छेडने का दिया, विशाखा के अंदर there were guidelines given for women protection, और सब्री माला मंदिर के अंदर, मैं especially महिलाओं के लिए कहना चाहती हूं, कि वो महिल मंदिरों मों जा सकें, लेकिन एक महत्वपून टिपनी जो सुप्रीम कोट ने करीवा अनुछेद 17 के तहट थी, के 10 से 50 वर्ष की महिलाओं कार्मों की वज़े से मंदिर में प्रवेश को रोकना, आर्टिकल 17 की तरह चुआ चूथ है, मुझे लगता है कि हमें आई ना दे आप समाप करें, आधुनिक रूप के अंदर हमारे उपा है, पूल करतब वेग्यानिक दिष्टिकों हमें करने की जरूरत है कि किस तरीके से आजकल जो लोकतंतर को सविधान को ठेस पुचाने की कोशिश कर रहे हैं, और मैं एक चीज़ और कहना चाहूंगी, लास्ट में, विपक्ष के उपनेता ने कहा था, प्रधान मंतरी की स्पीच को कोट करते हुए, कि उन्हें ने एक कॉंसेप दिया, डिगनिटी फोर इंडिया, और ये कहा कि देश भक्ती हमारे मन में है, लेकिन आपके मन में नहीं, वाट अबाओ दिगनिटी आफ महराश्टरा, वाट गवरनर्स और मेड़ एस ट्रोजन भॉससे विन सुप्रीम कोट सेज के गवरनर्स को भी देखा जाएगा कि किस तरीके से किया, आप इस तरह मत कहिए, जिसने स्वतंतरता कि बलेदानों में अंगुली ना कटाई हो, और वो कह हमारे मन में बसते हैं, आप समाप करें, आप आप इस जिस दिने, जिस दिनाए प्रती पल अपनी हर्शाल के सार, मैं भुगत कियूं इस चीज को, आज कितना इंफलो है, आपके सी जी आई ने कहा है, बार बार सब कह रहे हैं, कितना इंफलो है, केसिस का, टाइमली जस्टिस नहीं हो रहा है, और किस तरीके से पद कम ह है, पद खाली है, सुप्रीम कोट की वीजनल बेंचिस बनने, बननी चाहिए, अगला नम पुकर रहा है, मैं रामलाल जी सर्मा, कॉंस्टिटूशन, कॉंस्टिटूशन, मैं क्योंकि मानने सदे से चोमू नहीं हूँ, ठीक है, कॉंस्टिटूशन रेकिनाइस, पार्लिमें दो हजार, मैं बनना भी में चाहिए, दो हजार अठारा के यूनियन बजट को आप बिना बहस के सब्सक्राइब, मुझे रखता है, कि समीधान की जो बाहुन है, उनके पालना इनको भी करनी चीए, आपने मेरा नाव पुकार लिया, लोगतंतर के सूरज को राजने ते कप परादों, घोटालों और भष्टाचारों से बचाना है, किरन-किरन जोड कर नया सूरज बनाना है, आईए सब मिलकर एक सार्थक का रूप में एक नए सविधान के अंदर, इस सविधान को नए तरीके से बिना भेदभाव के इसको आगे ले जाने का काम करें, धन्यवाद ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठ्था